Pakistan. Morning Delight.
Welcome back, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मॉर्निंग डिलाइट। मैं हूं शगुफ्ता यास्मीन, मेरे साथ तारिक साहब यहाँ पर मौजूद हैं। Human Rights के हवाले से हम बात कर रहे हैं। ब्रेक पे जाने से पहले एक सवाल मैं आप सबके दरमियान छोड़ गई थी और वो सवाल ये था कि क्या Human Rights को हम ये जानना चाह रहे हैं कि Human Rights को कितना राइट है अपने ये जो ह्यूमन राइट का एक कहते हैं ना कि जी स्लोगन है उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए। एक तो ये सवाल था और दूसरा मेरा सवाल ये था कि जो ज़माने जहालत था क्या हम उससे निकल आए हैं या अभी तक हम वहाँ पे मौजूद हैं या उससे भी वर्स्ट हो चुके हैं?
जी, इसके बहुत शुक्रिया। इसके दो तीन पहलू हैं। पहला पहलू तो ये, हमें ये समझने की ज़रूरत है कि Human Rights या इंसानी हुकूक जो हैं वो एक तसव्वुर है और उस तसव्वुर को उस पर अमल दरामद करने के लिए, उसको अमली शक्ल देने के लिए तीन चार उसके अंदर किरदार हैं। पहला किरदार उसके अंदर है जिसे मैंने कहा शऊर और आगही पैदा करना। तो ये जो इंसानी हुकूक की मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं, जैसे HRCP है या मेरी तंजीम है ह्यूमन राइट नेटवर्क, हमारा काम होता है शऊर और आगही पैदा करना, लोगों में अबलाग करना इस बात का कि आपका हक क्या है और आपका फ़र्ज़ क्या है। देखिए, हुकूक और फ़राइज़ का ये एक साइकिल है। अगर आप अपना फ़र्ज़ अदा नहीं करेंगे तो आप किसी का हक मारेंगे, और इसी तरह कोई दूसरा फ़र्ज़ जब अपना फ़र्ज़ अदा नहीं कर रहा होता तो आपका हक मारा जाता है। तो ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। इसका जो दूसरा किरदार है वो रियासत है। रियासत का ये फ़र्ज़ है कि वो इंसानी हुकूक के हवाले से जो कवानीन मौजूद हैं उन पर अमल दरामद को यकीनी बनाए। शहरियों का ये फ़र्ज़ है कि वो एक दूसरे के हुकूक का एहतराम करें, और अगर किसी शहरी का हक पामाल होता है तो उसके पास ये इस बात के लिए उसके पास ये गुंजाइश मौजूद है कि वो अदलिया से राब्ता करे, अदलिया के पास जाए या इंसानी हुकूक की तंजीमों के पास जाए, वो अपनी आवाज़ उठाए उस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ उसका जो हक मारा गया है, और अदलिया उसको रेमेडी फ़राहम करे। तो ये मुख्तलिफ इसके प्लेयर्स हैं, इसके किरदार हैं। तो हमें एक तो इन किरदारों को समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले मैं इसमें सजेस्ट ये करना चाहता हूँ कि जो खुतबा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा, और जो UDHR Universal Declaration of Human Rights है, उसको जो है वो निसाब का हिस्सा बनाया जाए और बच्चों को पढ़ाया जाए। जब आप ये शऊर और आगही बच्चों के दिमाग में डालेंगे कि ये तुम्हारा हक है, ये तुम्हारा फ़र्ज़ है, तो आगे जाकर ज़िंदगी में उनके लिए आसानी हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये है कि हमारे यहाँ कवानीन बन जाते हैं, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। तो हमें रियासत को इस बात के ऊपर मजबूर करना है कि जो कवानीन मौजूद हैं उन पर अमल दरामद किया जाए। तो इंसानी हुकूक के जो चैप्टर्स और जो आर्टिकल्स हमारे कानून आइन के अंदर ऑलरेडी मौजूद हैं, शिक 3, 5 मुख्तलिफ़ शिकों की आप सुनते हैं अक्सर ज़िक्र, लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं होता। जिस तरह से अभी आपने ख़वातीन के हवाले से ज़िक्र किया था कि ये जो तेज़ाब फेंक दिया जाता है, डोमेस्टिक वायलेंस होता है, अब इसके ऊपर कवानीन मौजूद हैं, लेकिन क्या उन कवानीन पे अमल दरामद हो रहा है? अमल दरामद नहीं हो रहा। अमल दरामद हुकूमती मशीनरी की ज़िम्मेदारी है। हुकूमती मशीनरी इस पर अमल दरामद क्यों नहीं करती है? उसकी दो तीन वजूहात हैं। पहली वजह तो वही है, शऊर और आगही नहीं है। खुद जो वो लोग जिनको डिपार्टमेंट बना दिए जाते हैं, अमला ले लिया जाता है, लेकिन उन्हें भी नहीं पता होता कि इशू है क्या, मसाइल क्या हैं, इसकी जड़ कहाँ है, इसका सलूशन क्या है और उस सलूशन के लिए क्या लाया अमल अपनाया जाएगा। तो पहले तो उनको ट्रेनिंग नहीं होती है, तो ट्रेनिंग की ज़रूरत है। दूसरा, उनके पास वो वसाइल नहीं है कि वो इन्फोर्स कर सकें उसको, तो उनको वसाइल फ़राहम किए जाएँ। तीसरी चीज़ जो है वो अवाम के अंदर इस बात का शऊर नहीं है और आगही नहीं है कि उनका हक़ क्या है, उनका फ़र्ज़ क्या है। तो अगर किसी का हक़ पामाल हो रहा होता है तो वो आवाज़ ही नहीं उठाता, वो उसको समझता ही नहीं है कि ये कानून के अंदर चूँकि ये जुर्म है तो मुझे कहीं रुजू करना चाहिए, किसी के पास जाना चाहिए और इसको उठाना चाहिए। अभी हाल ही में आपने एक वाक़या जो देखा है कि एक पोलिंग ऑफिसर को एक मुंतखब जो हुई हैं हमारी MPA, उन्होंने उन पर तशद्दुद किया, उन्हें थप्पड़ मारा। लेकिन वाक़े के फ़ौरन बाद हम ये देखते हैं कि वो जो ख़ातून जिनके साथ ज़्यादती की गई, उन्होंने कहा जी कोई मामला नहीं है, ख़त्म हो गया है मामला। जब एक शख्स अपने हक़ से दस्तबरदार हो जाए, हम Human Rights की तंजीमें एडवोकेट हैं, हमारा काम है एडवोकेसी करना, लेकिन जब जिसका हक़ मारा जाए अगर वो अपने हक़ से दस्तबरदार हो जाए तो हम किसकी एडवोकेसी करेंगे?